जो इनसन दिन रात आपके साथ फोन पर बात करने से नहीं थंगता था हमेंस आप से मिलने आता था अब उनका ज़दद तर टाइम अपने दोस्तों के साथ यह और चीज़ों को करने में जा रहा है लेकिन वह आपको टाइम नहीं देता तो जब आपका पंधा आपको टाइम कराउने प्रोब्लेम बहुत आसा से सोल हो सकता है तब एक लोग होते हुँ गलत राक्ता पसंद रे तो हाथ है क्योंकि यह प्रोब्लेम हंड्रेट प्रिम्हें को सकता है यहिकली योग में इसे फोन पर बात करते हमारे साथ phone call appointment book करते हैं हम उनको यह चीज़े करने के लिए करते हैं उनके रिलेस्टन को अब्जार करते हैं और इसलिए यह चीज़ आपको मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा तो पहले तो थोड़ा सा नहीं रहेगी लोगों को कुछ नयापन जाए ठीक है इसलिए हमेजा में कहता हूं अपने आपको अप्ग्रेट आप करते रहे हैं वही एक रिसन है कि अब नयापन रिलेस्टन में नहीं रहा तो लोग बच जहां पर कुछ नहीं चीज़ें मिलते ऐसी जो में बीजी रहना उ कुछ गडबड हो रहा है अब हम नेगेटिव सोचते हैं कि हां वो किसी के पीछे पड़ा होगा साइथ किसी और लटकी से चेट कर रहा है यहां जा रहा है मन पर गया हमारे मैंन में नेगेटिव ख्याल आने बहुत सिंपल सी बास है यह होगा ना ठीक है तो फिर हम उनको आरे हाथ लेते हैं ठीक हो बहुत कुछ सुनाते हैं यह वो क्यों बात नहीं करते हैं जगडते हैं यह सबसे पहली चीज तो किसी को भी अच्छा नहीं लगा कोई उनको बारे में ऐसा करें दूसरी चीज जगड़े से इरिटेशन पैदा होती है जुम्हें हमेशा कहता हू तो यह सब्सक्राइब यह जाजतर लोग यह जाएंगे ना यह पार्टनर टाइम नहीं देता तो यार गलत यहने की नेगेटिव थोट्स आना बहुत सिंपल से होती और इसके कारण क्या होगा फाइट होगी तो दोनों का एक्स्पियोंस खराब होगा फिर दोनों को लगत एक सही रास्ता है एक सही वेब होता है जहां पर हमें चल कर इस प्रोब्लेम को सोल करना है पहली चीज में हम जैसे उनके पाँ जाकर फर्याद करते हैं इसका मुनब यह कि को ब्लोक करना है इंग्नोर करना है हमें जो भी चीज़े करनी है ना हम जो भी करेंगे ना एक बात ध्यान रुखो कि वो नोटिस कर पाए उसको यह पता चलुपाई कि तुम्हारी लाइफ में कुछ हो रहा है तुम कुछ कर रहे हो अधरवाइस तुम कौन में जाके करोगे तो उसका कोई महलब नहीं है ठीक है दुखीपन वह लोगों को आप से दूर करता है लेकिन लोग जहां पर हैपीनेस रिखते हैं वहां पर आते हैं क्योंकि वह भी हैपी होना चाहता है तो एक हैपीनेस तो अल्टिमेट आपकी और उनको कीचेंगे ठीक है तो वह चीज़ तो आप में होनी चाहिए दूसरी च सकते हैं यह मज़े की बात है और आपको यही करनी है हमरी लाइफ में क्या चीज़ बदल सकती हैं हम उनके ओपर फोकस करने के बज़ए कि वह क्या करा है किन से बात करें ठीक हैं उनको फोलो करने के बज़ए उनको नजर रखने के बज़ए हमना अपनी लाइफ में मस्त हो सकते हैं हम अपने आप में कैसे खुष हो सकते हैं इसके बारे भी उनके बिना में अपना पूरा दिन कैसे निकाल सकता हूं और उनमें भी रहूं बहुत सारी चीज़ हो सकती हैं आपके दोस्तों के साथ इंजोई करना बहुत ऐसी चीज़ हैं उनमें साथ में साथ में यह ची तुम्हारे बजाए किसी और को टाइम दे रहे किसे और के साथ बाते करें और वहां पर वह पर पर लिए तो तुम्हें अपनी लायव में अपनी खुद की लायव में इमोशनली इंडीपेंडेंट होकर उनके साबने रहना है खुश रहना है हाँ अब ऐसा नहीं होगा कि आपने दो दिन ये चीजे करी और वो पर्शन है ना आपके पास आकर बाते करने लगा और आपको बहुत चैसा टाइम देने लगा पर जैसे आप उनके सामने अपने आपको ऐसे प्रेजन करने लोगे धीरे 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 उनका होता था गुसे होता था जगड़ा करता था लेकिन ये बंद आया ना यानि कि आप पार्टनर ने टाइम देना बंद किया तो आपने क्या क्या आप उनके सामने ऐसे आए जहां पर वो आपको नोटिस कर पाए अपनी खुद की लाइफ में खुश होने लगे अपनी चीजे करने लगे दोस्तों के साथ फेमिली में ठीक है और बस ऐसे जीने लगे कि जहां पर उनकी नजर जाए यार मेरे बिना भी खुश है यह चीज कब हुई तो मैं आपको बना था ना तब यह परसन आपकी यही सार्चे देखकर तो अट्लेक हुआ था कि आप अपनी लाइफ म हमारे अंदर से आती है किसी के आने या जाने से नहीं उसका कोई कनेक्शन होता है एक एडवांस टिप्स में आपको और भी देता हूं यह चीज करने के बाद भी ना होना तो थोड़े से ओपोजी जेंडर है यह आप लड़के हैं तो लड़कियों को दोस्त बना उनके सही तरह से फोलो करने की जोगता है तो मैं उमीद करता हूं कि आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा इनको आप अप्लाइज जरूर करिएगा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें को मेंट करें दोस्तों को साथ सेयर करें जो रिलेसंशिप में स्ट्रगल कर अपकोस आप इस चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आप पर्सनली मेरे साथ फेस्बूक पर चुड़ना चाहते हो तो उनके लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएंगे ठेंक यू सो अबाट